करनाटका एक ऐसा एस्टेट जो ब्यूटिफल तो है ही साथ ही नेचर के भी काफी क्लोज है और इंट्रेस्टिंग बात ये है कि यहां के जादतर लोगों की लाइस्टाइल काफी इको फ्रेंडली है और ऐसी एक स्टोरी है धर्वाट डिस्क्रिक्ट में रहने वाली अपणाजी की अपणाजी पुराने न्यूस्पेपर को रियूस करके उन्हें एक नई जिन्दगी देती है वही न्यूस्पेपर जो हमारी घर में अल्मोस्ट डेली आता है और हम उसे कलेक्ट करके रद्वी वाले को दे रहते हैं सो लेट सी अपणाजी न्यूस्पेपर से क्या बनाती है मोस्ट लोगों की तरह में भी हर रोज न्यूस्पेपर पढ़ती थी और क्योंकि न्यूस्पेपर से बनता है और पेपर ट्रीज कट करके तो इंडरेक्ली है डरेक्ली न्यूस्पेपर की वज़ह से डीफॉरस्टेशन तो हो ही रहा है वहीं दूसरी तरफ, इंडिया में हर साल चार लाग से भी जादा ट्रीज को सिर्फ पैंसिल बनाने के लिए काटा जाता है और मुझे जब ये पता चला तो मैं काफी शौक थी और मैंने डिसाइड किया कि मैं इन दोनों प्रॉब्ब्रम को मिला के एक सलूशन दिका दोंगी तो अपर्णा जी इन न्यूस पेपर से पैंसिल बनाने के तरीके ढूनने लगे अपर्णा जी ने ओनलाइन कई सारे आर्टिकल्स और इन्नोवेशन के आईडिया देखे और फाइनली एक कंक्लूजन पर पहुंची और अपने इस आईडिया को प्रेक्टिकल बनाने के लिए वो लगातार तीन महीने तक महनत करती रही और काफी ट्राइलेंड एरर के बाद अपर्णा जी ने फाइनली न्यूस पेपर को यूज़ करके पैंसिल बना ही ली और ये पैंसिल अल्मोस्ट परफेक्ट बन गई थी अब मुझे पैंसिल्स बनाने का तरीका तो पता चल गया था तो अपर्णा जी ने इन पैंसिल्स को इस तरह से डिजाइन किया कि इसमें सीट्स को डाला जा सके उन्होंने एक डीकमपोस्टिबल माटीरियल में इन सीट्स को रेप कर दिया और फिर पैंसिल के एज पे चिपका दिया तो जब पैंसिल्स पूरी तरह से यूज हो जाती हैं और उन्हें डिस्कार्ट कर दिया जाता है तब भी ये स्वाइल में जाके किसी प्लांट में कनवर्ट हो सकते हैं और ये पैंसिल्स लोगों को पसंद आनी लगी मुझे समझ जा गया था कि अपने प्रोडक्शन को स्केल अप करना चाहिए था फिर मैंने अपने आसपास की महिलाओं को अपना प्लान बताया और इंट्रेस्टेट महिलाओं को पैंसिल्स बनाने के लिए ट्रेंग करने लगी और मैंने अपने इस स्टार्टप को इला एंटरप्राइजस के नाम से शुरू किया। तो समझते हैं कि अपढणा जी न्यूस पेपर से पैंसिल्स बनाती गैसे हैं। सबसे पहले मैं न्यूस पेपर को इकटा करती हूँ। उसके बाद न्यूस पेपर्स कटिंग को जाते हैं। कटिंग होने के बाद लेट उसके अंदर ग्लू करके पैंसिल्स को रोल किया जाता है। रोल होने पर रोल किया हुआ पैंसिल्स ड्राइं के लिए जाते हैं। ड्राइक होने के बाद वो कटिंग के लिए जाते हैं, कट होने पर फिनीशिजिंग को जाकर कर लिए। पर काकेल कीजा जाता है। और इस तरह से यह amazing eco-friendly pencils तैयार हो जाती है। अपड़ना जी इस start-up से अभी तक approximately 1440 tons of paper waste को recycle कर चुकी है जिसे Elia Enterprises ने thousands of trees and electricity को save किया है इतना ही नहीं, अपड़ना जी इन pencil से हुई कमाई का बड़ा हिस्ता एक S.E.N.G.U. में डोनेट करती हैं जो बच्चों की पढ़ाई पे work कर रहे हैं अगर आप इस initiative and major को help करना चाहते हैं तो आपकी newspapers, Elia Enterprises, धरवार, Calgary इस unit को donate कर सकते हैं अगर आप करनाटिका के धरवार district के आसपास रहते हैं तो Elia Enterprises के volunteers आपके पास खुद आके आपस यूज़ नेउसपेपर कलेक्ट कर लेंगे आपको बस इस number पे call करना है और इसी तरह से कुछी steps में हमारे waste papers एक useful और eco-friendly product में convert हो जाएंगे आपको अपर्णा जी का ये start-up हमें काफी जादा अच्छा लगा इसलिए हमने decide कि हम उनकी story आपसे share करेंगे This is not a paid promotion